आर्थिक स्वतंत्रता ही राजनीतिक स्वतंत्रता का आधार है। तो जी हाँ दोस्तों, मैं बात करने जा रहा हूँ एक ऐसी शख्सियत की जिन्होंने हमें बताया था कि आर्थिक स्वतंत्रता ही राजनीतिक स्वतंत्रता का बेस है। और वो ऐसी शख्सियत हैं जिन्होंने उद्योग जगत में भारतवर्ष में क्रांति ला दी थी। भारतवर्ष क्या पूरे विश्व में क्रांति ला दी थी। उनका नाम है jamshedji tata. तो जैसा जानते हैं tata group के फाउंडर संस्थापक jamshedji tata, जिन्होंने दोस्तों आर्थिक मोर्चे पर बहुत ही बड़ा योगदान दिया है हमारे भारतवर्ष को। तो दोस्तों इन्हीं के विषय में जीवन परिचय के बारे में संक्षिप्त हम लोग चर्चा करेंगे और आप लोगों को बताएंगे दोस्तों वीडियो के आगे कि ताज होटल बनाने में कितना लगभग खर्च हुआ था। अगर आप लोग जानते हैं इस चीज़ को तो कमेंट में ज़रूर बताना कि दोस्तों ताज महल होटल जो है मुंबई में या ताज होटल के नाम से जाना जाता है, तो वो jamshedji tata ने ही बनवाया था। तो दोस्तों मैं हूं नफीस और आप देख रहे हैं aahilrajvlog। तो वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों अपने व्लॉग का। तो देखिए दोस्तों, मैं jamshedji tata के बारे में आप लोगों को जानकारी बता रहा हूं, जो कि विभिन्न सोर्सों से मैंने इकट्ठी की है आपके नॉलेज के लिए, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट भी हमारे व्लॉग देखते हैं। तो दोस्तों उनका जन्म जो हुआ था अठारह सौ उनचालीस में गुजरात के एक छोटे से कस्बे नवसारी में। उनके पिताजी का नाम नौसेर वांजी व माताजी का नाम जीवनबाई टाटा था। पेशे से पूरे पारसी समुदाय में वही एक ऐसे उद्योगपति थे दोस्तों जिन्होंने अपने जीवन में उद्योग को अपनाया, व्यवसाय को अपनाया उनके पिताजी ने। तो दोस्तों भाग्य से वो मुंबई आए और मुंबई में उन्होंने अपने धंधे में कदम रखा दोस्तों, यानी कि व्यवसाय में कदम रखा। और दोस्तों एक बहुत ही मैं आपको जानकारी वाली बात बता दूं, अवसरवादिता जो थी अंग्रेज़ों की, उसे ख़त्म करने के लिए दोस्तों उन्होंने बहुत से कड़े कदम उठाए आर्थिक मोर्चे पर, जिसका एक नतीजा यह रहा दोस्तों कि एक दिवालिया हो चुकी कंपनी नागपुर की दोस्तों जो ऑयल मिल थी, वहाँ दोस्तों उन्होंने अपने दोस्तों की सहायता से ख़रीद करके एक कॉटन मिल शुरू की, स्टार्ट की और वहीं से दोस्तों उनकी जर्नी चालू हुई दोस्तों jamshedji tata की। तो वहाँ के मजदूरों मज़दूरों का दोस्तों वो दुख तकलीफ़ देखते हुए उनके लिए दोस्तों फंड की स्थापना भी की उन्होंने। तो उनकी बायोग्राफी में ये सारी चीज़ें जानेंगे हम। तो आपको बताता चलूँ दोस्तों कि ratan tata जो हैं या उनके आने वाले जो वंशज हैं, उन्होंने अलग-अलग क्षेत्रों में आगे चल के काम किया। उनके बहुत से सपने थे जो तकनीकी क्षेत्र में थे। और दोस्तों पढ़ाई के क्षेत्र में थे, औद्योगिक क्षेत्र में थे, जो कुछ ही उन्होंने अपने जीवन काल में कर पाए। उसके बाद में दोस्तों उनके जो मतलब वंशज हुए उन्होंने उसे पूरा किया और अभी तक करते चले आ रहे हैं। तो दोस्तों आपको बताना चाहूँगा मैं उनका एक संक्षिप्त जानकारी कि अठारह सौ उनचालीस में दोस्तों तीन मार्च को गुजरात के नवसारी में जन्म हुआ था उनका। अठारह सौ अड़सठ में जमशेद जी ने उनतीस साल की उम्र में एक निजी फर्म चालू किया, जिसके बारे में मैंने आपको बताया, कॉटन मिल। और अठारह सौ चौहत्तर में दोस्तों के समर्थन से पंद्रह लाख रुपए की एक नई company central India spinning weaving, जिसके बारे में अभी चर्चा कर रहा था, लगभग उसी दौरान उन्होंने दोस्तों ये कंपनी चालू की। तो आप, आप जानेंगे दोस्तों अठारह सौ सतहत्तर में एक जनवरी को इस मिल में कार्य प्रारंभ हुआ, यानी ओपनिंग हुई दोस्तों। और अठारह सौ छियासी में, जैसा कि मैंने आपको बता ही चुका हूँ, एक पेंशन फंड प्रारंभ किया मजदूरों के हित में। ताजमहल होटल का निर्माण 1903 में लगभग दोस्तों चार करोड़ इक्कीस लाख की लागत से, जो कि आज खरबों में पहुंचती है दोस्तों, तो उन्होंने ये ताजमहल होटल का निर्माण इतनी लागत से कराया था। और जमशेद जी का जो मतलब मृत्यु हुई थी दोस्तों, अंतिम समय था उनका 19 मई 1904 को जर्मनी के बाद नहम में अपनी अंतिम सांस ली दोस्तों, जो हमारे बीच नहीं रहे। मगर दोस्तों उन्होंने भारत के लोगों के लिए इतना कुछ किया जो कि एक बहुत बड़ा योगदान है। हम भारतीयों के लिए गर्व की बात है कि हमें यूरोपीय देशों में दोस्तों जो अंग्रेज़ हैं अच्छे होटल में घुसने नहीं दिया करते थे। आप हिस्ट्री पढ़ेंगे आपको पता लगेगा। तो वहाँ दोस्तों ये सारी दमनकारी नीति को ख़त्म करने के लिए उन्होंने ताज होटल का निर्माण जो है मुंबई में कराया। और वहाँ एक पहला ऐसा वीआईपी या कह लीजिए लग्जरी होटल था दोस्तों जहाँ पर बिजली की संपूर्ण व्यवस्था थी। अगर आप ताज होटल गए होंगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो दोस्तों उन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में, तकनीकी के क्षेत्र में और औद्योगिक क्षेत्र में क्रांति लाने का श्रेय jamshedji tata को ही जाता है। अगर आप लोगों को भी कुछ जानकारी हो तो कमेंट बॉक्स में आके मुझे शेयर कर सकते हैं। और अगर किसी ऐसी शख्सियत के बारे में जानना चाहते हैं जिस पर मैं ब्लॉग वीडियो बनाऊं तो आप लोग ज़रूर कमेंट में मुझे बताइए, मैं ज़रूर उस पर रिसर्च करूंगा और आप लोगों के लिए अपने ब्लॉग में उन शख्सियतों के बारे में ज़रूर मैं वीडियो बना करके लेके आऊँगा। अगर मेरी वीडियो आपको व्लॉग वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, मुझे मोटिवेशन मिलेगा। और Aahil raj vlog को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। बस इतना ही था मेरे इस व्लॉग वीडियो में। Take care and bye.